So hello everyone, I am Akash Gaur और welcome back to आपका अपना Indian Medical Lecture. आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बेसिकली इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर, Suture क्या होते हैं, यानी कि टाके जो होते हैं, सुई जो होती है, टाके और सुई क्या होती है, कितने प्रकार के सूचर्स होते हैं, कितने प्रकार की Needle होती है, कैसे Suture परफॉर्म करते हैं, लगाते कैसे, हिंदी इंग्लिश दोनों भाषा में आपको समझाऊंगा। <clears throat> तो स्टार्ट करते हैं Suture यानी कि हिंदी में जिन्हें हम टाके या स्टिच के नाम से आप जानते हो, ठीक है। क्या होते हैं, कितने प्रकार के धागे होते हैं, सब समझेंगे, डिटेल से समझिएगा, ठीक है। एक और चीज़ बोलना चाहता हूँ कि देखिए, हम पर्सनल मेडिकेशन के बारे में बिल्कुल नहीं प-, बोल बताते हैं चीज़ों को कि आप पर्सनल मेडिकेशन लो, कोई भी अपनी मर्जी से दवाइयाँ लेना बंद कर दे, डॉक्टर की सलाह से ही दवाइयाँ ले। हम वीडियो बनाते हैं Medical student के लिए for the increase of knowledge, nursing, pharmacy and Bhms and other doctors practitioner, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। A small instrument that used to hold the tissue together after surgery or injury known as suture. टाके होते क्या है, Suture होते क्या है? Hospital का वह छोटा सा यंत्र जिसका इस्तेमाल हम लोग सर्जरी या दुर्घटना के बाद ऊतकों को बांधने के लिए इस्तेमाल करते हैं, अ, किया जाता है, Suture या टाके कहलाते हैं। बांधना मतलब कोई चोट लग गई, स्किन फट गई, उसको बांधना है, पैक करना है, ब्लीडिंग को स्टॉप करना है, उसके लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं sutures को। यूजेस क्या है देखिएगा, इंपॉर्टेंट यूजेस है वो, अ, इसमें आता है वुंड क्लोजर। वुंड क्लोजर मतलब घाव को बंद करने के लिए। दूसरा होता है हीलिंग, घाव भरने के लिए इस्तेमाल। देखिए वुंड अगर हील होगा, क्लोज होगा तो वो भरेगा ना, कोई घाव भर ही नहीं रहा है तो ज़्यादा फट गया है तो उसको स्टिच करना पड़ेगा, Suture लगाने पड़ेंगे, ठीक है। Infection प्रिवेंशन, बिल्कुल अगर कोई घाव खुला रहेगा, उसमें टाके नहीं रहेंगे तो उसमें Infection होने का यानी कि संक्रमण होने का खतरा बहुत ज़्यादा रहता है, तो उस कंडीशन में भी ये काम करेगा। तीन इंपॉर्टेंट यूजेस बताए Suture के मैंने, वुंड हीलिंग में, वुंड हीलिंग में या फिर वुंड क्लोजर में या फिर Infection प्रिवेंशन में। आगे बढ़ता हूँ, इस तरह के स्टिच आपको देखने को मिलते हैं। आइए बढ़ते, कितने टाइप्स होते हैं, कैसे होते हैं, कुछ टाइप्स के बारे में इंपॉर्टेंट समझेंगे। देखिएगा, sutures are divided into two types according to layer. Layer का मतलब होता है परत के आधार पर जो धागा आता है ना, देखिए sutures यानी कि टाके लगते कैसे है, that is a different thinking. पर आप मटेरियल क्या लगा रहे हो, कैसे टाके लग रहे हो, वो आपको समझना जरूरी होगा। तो देखिएगा जो sutures होते हैं दो प्रकार की परत, परतों वाले होते हैं, एक तो सिंगल और इसमें कोई परत नहीं होती है, और एक ऐसे होते हैं तीन चार धागे आपस में मिलकर बने होते हैं। आपने बेसिकली, अ, लाइफ में देखा होगा कि एक गिट्टी का धागा एकदम सिंगल रहता है, और अगर आप कोई रस्सी रस्सी को देखो ऐसी मुड़ी मुड़ी चार पांच करके आती है ना, वो प्लास्टिक की आपने रस्सियाँ देखी होगी पतली वाली, वो बहुत सारे, अ, तीन चार धागों से मिलकर बनती है। उसी प्रकार से पहला टाइप होता है Suture का मोनोफिलामेंट Suture. मोनोफिलामेंट मतलब होता है this type of suture made up only single layer. इस प्रकार के टाकों में केवल एक ही परत मिलेगी। आप देख सकते हो, यहाँ पे ये भी अब देखिएगा, एक होते हैं घुलने वाले टाके, एक होते हैं ना घुलने वाले, यानी कि एब्जॉर्बल स्टिच और एक होते हैं नॉन एब्जॉर्बल स्टिच। वो भी मैं आपको बताऊंगा। पहले आप धागों के बारे में पढ़ लो। दो प्रकार के धागे आ रहे हैं हमारे पास, कौन कौन से? एक होता है मोनोफिलामेंट। मोनोफिलामेंट मतलब इस तरह के केवल एक ही धागा रहेगा, इसमें कोई तीन चार धागे से लिपटे हुए नहीं रहते हैं, मोनोफिलामेंट कहलाते हैं, ठीक है। इसमें भी देखिए मैंने बोला नॉन एब्जॉर्बल और एब्जॉर्बल। एब्जॉर्बल मतलब क्या होता है, जो घुल जाते हैं, नॉन एब्जॉर्बल जो कि नहीं घुलते हैं, है ना। ये मैं आपको आगे बताऊंगा, पर इतना समझो मोनोफिलामेंट और एक होता है मल्टीफिलामेंट। मल्टीफिलामेंट क्या होता है? This type of suture made up only many layer. ये बहुत सारी लेयर से, पर अब ऊपर वाला आपने डायग्राम देखा, ये डायग्राम देखा आपने, ये मोनोफिलामेंट धागे का है, है ना, जो स्टिच लगाते। और ये कैसा है, ये मल्टीफिलामेंट। आप इसमें देख पा रहे हो, इसमें कई प्रकार के धागों की परतों से मिलकर बने मल्टीफिलामेंट। ये भी दोनों प्रकार के होते हैं, एक घुलने वाले, एक ना घुलने वाले, यानी कि एब्जॉर्बल और नॉन एब्जॉर्बल। आगे बढ़ता हूं मैं, इसी पे, इसी के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। एब्जॉर् एब्जॉर्बल Suture यानी कि घुलने वाले टाकों के बारे में जितना भी है सारे एग्जाम्पल लेते हुए कहाँ कहाँ कौन कौन सा धागा कौन कौन से ऑपरेशन में लगेगा ये भी मैं आपको बता दे रहा हूं। तो एब्जॉर्बल Suture यानी कि घुलने वाले टाके क्या होते हैं? घुलने वाले टाके में सबसे पहले आता है सर्जिकल गट। सर्जिकल गट एक नाम है, याद रखिएगा, इस तरह का आपको देखने को मिलेगा। इस सर्जिकल गट के बारे में पढ़ेंगे। This is absorbable suture that made up sheep submucosal layer, यानी कि एब्जॉर्बल है, यानी कि जो हमारे घुल जाएंगे, टाके लगाने के बाद अपने आप घुल जाएंगे, काटने की इनको जरूरत नहीं होती है। तो एब्जॉर्बल Suture होते हैं, बनते गए शीप। शीप का मतलब होता है भेड़, भेड़ के सब म्यूकोजा, यानी कि यह घुलने वाले टाके होते हैं जो कि भेड़ की सब म्यूकोजा परत से मिलकर बने होते हैं। सब जो भेड़ होता है ना, भेड़ की म्यूकोजा परत निकालते हैं, उससे पतला पतला धागा निकालते हैं। पुरानी टेक्निक है, बहुत पहले से जो है वो यूज करते हुए आ रहे हैं। इनसे धागों बना के इनसे स्टिच सिलते हैं, ये अपने जो जो अपने बॉडी में घुल जाते हैं, ठीक है। ये आपको जो है इस तरह का आपको डिब्बा देखने को मिलेगा, ठीक है। प्लेन गट, सर्जिकल गट या प्लेन गट इसको कह सकते हो आप। इसमें 45 सेंटीमीटर के आसपास का इसमें आप निकलेगा। इसमें और पॉइंट पढ़ते हैं, it is mainly use for chronic treatment for prolongated absorption, यानी कि ऐसे जो है ना, ये मैंने सर्जिकल गट बताया ना, कहां पे इस्तेमाल करोगे आप इसको? इसका इस्तेमाल बीमारी है जो कि पुरानी बीमारी है, कोई घाव ऐसा हो गया है कि सूख ही नहीं रहा है, ज्यादा फट चुका है, तो प्रोलोंगेटेड का मतलब होता है लंबे समय तक घुलता है, यानी कि आप क्या है, कोई घाव है, अब वो क्रोनिक है, नासूर बन गया, मतलब वो घुल ही नहीं रहा है, ठीक ही नहीं हो रहा है, तो उसमें आप सर्जिकल गट से स्टिच लगा दो और ये टाके बहुत जल्दी नहीं घुलेंगे, आराम आराम से घुलेंगे घुलेंगे। तो उसमें क्या होता है, धीरे धीरे घुलते एब्जॉर्ब होते हैं, उसकी वजह से क्या होता है वो धीरे धीरे हील होता रहता है, ठीक है। अगर कोई टाका जल्दी घुल गया और घाव भी नहीं भरा तो फिर से खुल जाएगा वो। तो ये प्रोलोंगेटेड एब्जॉर्प्शन के लिए इस्तेमाल मेनली किया जाता है। आगे बढ़ता हूं मैं, नेक्स्ट होता है घुलने वाले टाकों में, यानी कि एब्जॉर्बल स्टिच में आपका आता है पॉलीडायोक्सिनोन, ठीक है। पॉलीडायोक्सिनोन होता है, polydioxanone it is absorbable suture, जैसे कि मैंने बोला घुलने वाले टाके हैं, but it is mainly made of synthetic material, absorbable synthetic material से मिलकर बनते, घुलते तो है पर ये नेचुरल नहीं है। अभी मैंने ऊपर भेड़ के उससे बना, बना था वो वाला Suture, पर ये सिंथेटिक होता है, है ना, ये नेचुरली नहीं बनता है, हम बनाते हैं इसको, ठीक है, सिंथेटिक प्लास्टिक मटेरियल से मिलकर बनता है। ये घुलने वाले टाके होते हैं, सिंथेटिक होते हैं। अब इसमें एक चीज और समझिएगा, बहुत अच्छी चीज बताता हूँ। वो शीप वाला था, भेड़ वाला था, उससे टाके जो लगेंगे ना वो आपको रिएक्शन कर सकते हैं, पर ये सिंथेटिक प्लास्टिक मटेरियल है, ये आपको रिएक्शन नहीं करेगा, ये आपकी बॉडी के अकॉर्डिंग ही बनाया गया है। परंतु शीप वाला आपको वो प्रोटीन होते हैं, उसमें आपकी प्रोटीन के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं, आपको रिएक्शन कर सकते हैं, बट इसमें कोई रिएक्शन नहीं होता, ज्यादातर यही इस्तेमाल होते हैं। This type of suture strong, मजबूत भी, ये चीज ध्यान रखना कि ये वाले जो पॉलीडायोक्सोन है ये सिंथेटिक मटेरियल से बने हैं, ये मजबूत भी होते हैं and absorbable long time above, यानी कि लंबे समय में एब्जॉर्ब होते हैं, ऐसा नहीं कि अभी एब्जॉर्ब हो जाएंगे। 180 दिन में ये टाके बनते हैं, 180 दिन के बाद ये टाके को ऑटोमेटिकली एब्जॉर्ब हो जाते हैं। ये काटने वाले तो है नहीं, ये एब्जॉर्बल ही Suture होते हैं, परंतु लंबे समय में एब्जॉर्ब होते हैं। इसका फायदा है, ऐसा मत समझो कि बहुत लंबे समय तक नहीं घुलेगा तो क्या करेंगे भैया। अगर कोई ऐसी Disease है, ऐसा प्रॉब्लम है जिस घाव को भरने में समय लगता हो, उसमें आप अगर 4 दिन की स्टिच लगा दोगे तो क्या वो घाव भर पाएगा? आंसर is that no. क्यों नहीं भर पाएगा? क्योंकि उसको समय लगता है, इसलिए लंबे समय तक घुलने वाले Suture हमें लगाने पड़ते, ये भी चीज आप ध्यान रखिएगा। इस तरह से आपको देखने पोली पॉलीग्लाइकोलिक एसिड होता है, एब्जॉर्बल Suture होता है, पॉलीडायोक्सोन को नाम से, पीडीएस के नाम से आपको मार्केट में मिल जाएगा। आगे बढ़ता हूं मैं यहां से। इसमें एक पॉइंट इंपॉर्टेंट यूजेस का है कि जो पॉलीडायोक्सिन हमने जो पढ़ा, it is use for the slow healing tissue like muscles and fascia. Muscles क्या होती है, मांसपेशियां बहुत धीरे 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 जो होती है आपस में कनेक्ट होते हैं। कोई एक्सीडेंट हो गया, कोई अंदर से मांसपेशियां फट गई, मांसपेशियां टूट गई, तो मांसपेशियों को अंदर से सिलने के लिए इस्तेमाल होता है हमारे पॉलीडायोक्सिन Suture का, है ना। आगे बढ़ता हूं, नेक्स्ट टाइप होता है हमारा पॉलीग्लाइकोनेट मैक्सोन। देखिएगा कंपनी मैक्सोन जो है, मैक्सोन के नाम से मिलता है, पॉली पॉली सॉरी पॉलीग्लाइकोनेटेड मैक्सोन, ठीक है, पॉलीग्लाइकोनेटेड मैक्सोन होता है। This is also absorbable suture, ये भी घुलने वाला टाका है, that made up synthetic material, ये भी सिंथेटिक मटेरियल से मिलकर बनता है। इसमें इंपॉर्टेंट लाइन समझने वाली है, it is mainly use in paediatric and cardiovascular surgery. जो बच्चों में जो सर्जरी होती है, पीडियाट्रिक जो सर्जरी होती है उसमें, और साथ में कार्डियोवास्कुलर सर्जरी जो हार्ट की सर्जरी होती है उसमें इस्तेमाल इसका किया जाए। मुख्य रूप से पीडियाट्रिक तथा कार्डियोवास्कुलर सर्जरी में इस्तेमाल होता है। मैक्सोन होता है, मैक्सोन देखिए अगर नाम भी लिखा है गाइस इसमें, है ना, ये लिखा है मैक्सोन के नाम से आपको ये Suture मिल रहा है। Needle इसमें सी सी फोर्टीन कटिंग Needle बताई गई है, है ना, याद रखिएगा। अब ये जो इसमें जो मटेरियल यूज किया है पॉलीग्लाइकोन पॉलीग्लाइकोनेट मैक्सोन इस्तेमाल किया गया है, मैक्सोन के नाम से आपको मार्केट में मिलता है। आगे बढ़ता हूं मैं यहाँ से फोर्थ नंबर वाले Suture पे। चौथे नंबर का Suture होता है पॉलीग्लाइकाप्रोन। पॉलीग्लाइकाप्रोन जो होता है तो पॉलीग्लिकाप्रोन ट्वेंटी फाइव मोनोक्रिल के नाम, मोनोक्रिल के नाम से आपको मिलेगा। मटेरियल इसमें यूज है पॉलीग्लिकाक्रोन, ठीक है, और आपको मोनोक्रिल के नाम से मार्केट में मिलता है। इस तरह का Suture होता है। ये क्या होता है, this type of suture is very rapidly absorb in 90 to 120 days, यानी कि 90 से 120 दिनों में ही आपकी बॉडी में पूरी तरह से घुल जाते हैं। हटा के बहुत ही जल्दी घुलते हैं, लगभग 90 से 100। कोई ऐसी Disease है जो जल्दी ठीक होती हो, कोई ऐसा घाव है जल्दी भरता हो, उसके अकॉर्डिंग ये बनाएगा। कौन कौन सी चीजों में यूज होंगे, it is mainly use to close it is mainly use to close intradermal soft tissue. Intradermal कौन से भैया, ये त्वचा है, त्वचा के ऊपरी परत निकाली तो इंट्राडर्मल जो निकलेगी अंदर वाली, उस इंट्राडर्मल जो है उसमें अगर कोई चोट लग गई है, एक्सीडेंट हो गया है, कोई सर्जरी हुई है या फिर कोई भी प्रॉब्लम की वजह से वो यूज हो सकता है, वहां पे हम लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं पॉलीग्लिकाप्रोन मोनोक्रिल को। ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव मोनोक्रिल के नाम से आपको मार्केट में मिल जाता है ये मटेरियल, ठीक है, याद रखिएगा। इंट्राडर्मल सॉफ्ट टिश्यू को सिलने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है पॉलीग्लिकोप्रोन 25 मोनोक्रिल। ये इंपॉर्टेंट है गाइस, हर एक Hospital में यूज होते हैं, आपको माइंड में ये चीज होना चाहिए। नेक्स्ट आता है पॉलीग्लाइकोलिक एसिड डेक्सोन। डेक्सोन के नाम, डेक्सोना नहीं, डेक्सोना इज इंजेक्शन है ना, it is a steroid, but हम ये पॉली पॉली पॉलीग्लाइकोलिक एसिड डेक्सोन के नाम से आपको मार्केट में मिलता है, डेक्सोन के नाम से मिलेगा, है ना। It is absorbable suture, यानी कि ये भी वैसे होते हैं घुलने वाले ही टाके होते हैं। It is mainly used for gastrointestinal surgery and gynecological surgery and urologic surgery, यानी कि गैस्ट्रो, ये किस किस चीज में इस्तेमाल हो रहा है ये देखिएगा, ये हम इस्तेमाल कर रहे हैं, इसको थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल डाउन कर लेता हूं मैं। इसका इस्तेमाल गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सर्जरी जो होती है ना, पेट की अगर कोई सर्जरी है गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सर्जरी, तब भी इस्तेमाल होगा। उसके अलावा गायनेकोलॉजिकल सर्जरी, सीजर वगैरह होता है, उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। यूरोलॉजिक सर्जरी, यूरोलॉजिक सर्जरी मतलब ब्लैडर में कोई प्रॉब्लम है, वहां पे कोई डैमेज हो गया या फिर किसी प्रकार का ऑपरेशन किया गया है, तब भी इसका इस्तेमाल किया जाएगा, ठीक है। देखिएगा नाम, ये देखो डेक्सोन के नाम से आपको मार्केट में मिलता है, 3.02 मैट्रिक होता है ये, ठीक है। कटिंग पी फिफ्टीन इसमें जो Needle इस्तेमाल की जाएगी वो भी इसमें मिलती है। ये सारी चीजें आपको ध्यान रखना होगी, ठीक है। आगे बढ़ता हूं मैं नेक्स्ट।
अब तक हमने पढ़े घुलने वाले टाकों के बारे में, अब पढ़ते हैं ऐसे टाके जो कि घुलते नहीं हैं, नॉन एब्जॉर्बल Suture, यानी कि ना घुलने वाले टाके जिन्हें हमको काटना पड़ता है। पहले नंबर पे आता है हमारा पॉलीअमाइड इथेलोन, इथेलोन, ठीक है। पॉलीअमाइड अमाइलोड इथेलोन क्या होता है? This is non absorbable suture that is made up nylon, है ना। ये नॉन एब्जॉर्बल होते हैं, घुलते नहीं है और नाइलॉन से मिलकर बने होते हैं। नाइलॉन इज अ प्लास्टिक, ठीक है, नाइलॉन से मिलकर बनते हैं, ये घुलने वाले टाके नहीं होते हैं, नाइलॉन से मिलकर बनते हैं। It doesn't produce any reaction in tissue and provide strong binding. सबसे अच्छी चीज, ये किसी भी प्रकार की ऊतकों में कोई रिएक्शन नहीं करेंगे और ज्यादा मजबूत पकड़ बना के रखेंगे, इतना आप ध्यान रखना। ये ऊतक जो होते हैं ये रिएक्शन नहीं करते किसी भी प्रकार की और ज्यादातर मजबूती प्रोवाइड करते। इस तरह से आपको इथे, इथा, इथेलोन के नाम से आपको मार्केट में मिल जाएगा। Ethilon is a famous brand, इसी के नाम से आपको मार्केट में मिलेगा, ठीक है। पॉली अमाइ, जो मटेरियल है नाइलॉन पॉली अमाइल, अमाइ, अमाइलेड होता है और इथेलोन के नाम से आपको मार्केट। आगे बढ़ते हैं। It is use for skin enclosure, यानी कि त्वचा फट गई है, चीरा लग गया हाथों में किसी भी प्रकार का, तो इसको स्टिच करने के लिए, इसको सिलने के लिए, Suture लगाने के लिए हम लोग मेनली Suture यूज करते हैं इथेलोन का। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। त्वचा को बंद कर, बॉडी में कहीं भी पेट फट गया है, हाथों में चीरा लग गया हो, एक्सीडेंटल केसेस में आपने अक्सर देखा होगा लंबा चीरा अंदर घाव बन गया है, तो सिलने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। नेक्स्ट आता है हमारा पॉलीप्रोपाइलिन। पॉलीप्रोपाइलिन और प्रोलीन के नाम से आपको मार्केट में मिलता है। प्रोलीन, ये लिखा है प्रोलीन के नाम से, ये वाले स्टिच आता है आपको प्रोलीन के नाम से मिलता है। This is also non absorbable suture, ये भी ऐसे टाके होते हैं जो कि घुलते नहीं है, काटे जाते, इनको काटना पड़ता है। इस प्रकार के Suture काई में यूज होंगे? प्रोलीन, देखिएगा मैं आगे जो वर्ड लिख रहा हूँ ना प्रोलीन, ये याद रखिएगा, इसी के नाम से मिलेगा। This is mainly use for plastic surgery and cardiovascular surgery, operation या कार्डियोवास्कुलर सर्जरी। इनका जो मुख्य रूप से इस्तेमाल होता है ये प्लास्टिक सर्जरी, जो प्लास्टिक सर्जरी वगैरह जो डॉक्टर करते हैं उसके लिए इस्तेमाल करते हैं इसको। साथ में इसका इस्तेमाल किया जाता है कार्डियोवास्कुलर सर्जरी, हार्ट से रिलेटेड कोई सर्जरी होनी है तब भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है कार्डियोवास्कुलर सर्जरी में। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। प्रो, ये है जो हम की मेनली दो पॉइंट में यूज कर रहे हैं। आगे बढ़ता हूं मैं, पॉलीस्टर इथेबॉन्ड, ठीक है। पॉलिस्टर इथेबॉन्ड जो होता है mainly this is non absorbable suture, यह भी नहीं घुलते हैं और इनका जो मुख्य रूप से इस्तेमाल होता है it is mainly use for cardiovascular surgery and orthopaedic surgery. Orthopaedic surgery यानी कि हड्डियों से रिलेटेड कोई ऑपरेशन हुआ है, ऑर्थोपेडिक सर्जरी में इस्तेमाल होता है इथेबॉन्ड का। इथेबॉन्ड के नाम से आपको मिलता है, लिखा हुआ ब्रांड नेम इथेबॉन्ड 2.0 का है, है ना, three point, three point zero metric होता है इसका, ठीक है। 75 सेंटीमीटर के आसपास आपको मिल, देखने को मिलता है। नीडल्स के बारे में बताया गया यहाँ पे, है ना, 20 नीडल्स।
इथेबॉन्ड याद रखिएगा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट होता है इथेबॉन्ड, ठीक है। और जो कि, अ, कार्डियोवास्कुलर सर्जरी और इसमें, अ, जो ऑर्थोपेडिक सर्जरी इसमें इस्तेमाल किया जाएगा। आगे बढ़ता हूं मैं, when remove suture, सबसे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है Suture कब कटते हैं, पर इसको समझने से पहले आप मेरी बात को समझिएगा। देखिएगा जो घाव वाले जो टाके कटने वाले होते हैं ना, वो डिपेंड करते हैं मरीज का कितना न्यूट्रिशन मिल रहा है, मरीज कितना हेल्दी है, कितने अच्छे विटामिन ले रहा है, कितना प्रोटीन ले रहा है कि घाव जल्दी सूख रहा है। उसके हिसाब से कुछ टाके ऐसे होते हैं जो जल्दी भी कट सकते हैं, घाव नहीं सूखेगा तो थोड़ा लंबे समय भी लग सकता है। घाव को पहले डॉक्टर चेक करेगा फिर ही उसके स्टिच करते, बट कुछ कंडीशन में फेस के Suture जो चेहरे पे जो टाके लगते हैं तीन से पांच दिन में कट जाते हैं लगभग। नेक के Suture, नेक के Suture जो होते हैं पांच से सात दिन का समय लगता है। चेस्ट एंड बैक Suture, छाती पे या पीछे कोई टाके लगे हैं उसको दस से चौदह दिन लग जाते हैं। जॉइंट के Suture यानी कि हड्डियों के जो जॉइंट है यहाँ पे कोई अगर टाके लगे तो लगभग चौदह दिन उनको लग जाएगा। और हैंड एंड फीट यानी कि हाथ और पैर के में दस से चौदह दिन का समय लगता है सूखने में, उसके बाद कटते हैं। बट ये भी आगे पीछे हो सकते हैं, चौदह दिन के दिन आप पंद्रह दिन या पच्चीस दिन भी हो सकता है अगर मरीज का घाव धीरे धीरे भर रहा है तो। इतना आप माइंड में रखिएगा, पेशेंट का न्यूट्रिशन कितना मिल रहा है, प्रोटीन कितना मिल रहा है, विटामिन कितने मिल रहे हैं, घाव कितने टाइम में सूख रहा है, ये सब चीजों के अकॉर्डिंग फिर स्टिच काटे जाते हैं। मैं यहां से आगे बढ़ता हूं। निडल्स अब पढ़ लेते हैं, Suture या टाके लगाने वाली सुई के बारे में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिएगा अलग अलग गौस की आती है। One by two circle needle, one by two circle needle के नाम से आपको मिलेगी मार्केट में one by two circle needle. This type of needle mainly use for abdominal surgery, यानी कि पेट की जितनी भी सर्जरीज होती है उन सभी सर्जरीज में one by two circle needle का इस्तेमाल किया जाएगा। अगर आपको कोई पूछेगा भैया पेट की सर्जरी में कौन सा इस्तेमाल होगा, one by two circle needle का इस्तेमाल किया जाएगा। इस तरह से कर्व होती है इतनी, है ना, इसका इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट जो सुई आती है हमारी तीन बाय आठ, थ्री बाय एट की जो सुई है सर्कल निडल, इसका जो होता है it is commonly use for skin closure, यानी कि त्वचा वगैरह में कोई घाव है उसको अगर, अ, क्लोज करना है, स्टिच लगाना है, Suture लगाना है तो आप तीन बाय आठ की या देखिए इस तरह से थोड़ी हाफ होती है, कर्व नहीं कर्व होती है बट हाफ होती है, तीन बाय आठ की सर्कल निडल का आप इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट जो निडल आती है एक बाय चार की circle needle, it is use for ophthalmic surgery and micro surgery. Ophthalmic surgery मतलब आंखों की कोई सर्जरी हो रही है तब भी इस्तेमाल होगा, और साथ में micro surgery, micro micro surgery आपने सुना होगा, बहुत पतली पतली सर्जरीज, बहुत छोटी सी सर्जरीज करनी है, उसमें इस्तेमाल किया जाएगा एक बाय चार सर्कल निडल का। आगे बढ़ता हूं मैं, पांच बाय आठ सर्कल निडल, पांच पांच बाय आठ सर्कुलर निडल क्या होती है, it is mainly use for open abdominal surgery, यानी कि पेट की कोई ओपन एब्डोमिनल सर्जरी अगर की जा रही है तब ओपन एब्डोमिनल सर्जरी में पांच बाय आठ की सर्कल पूरी रूप से कर्व होती है, बड़ी होती है, इसका इस्तेमाल किया जाएगा ओपन एब्डोमिनल सर्जरी पार्ट पांच बाय आठ सर्कुलर निडल का। नेक्स्ट आती है आपकी जे निडल। जे निडल क्या होती है? It is use for close of laparoscopic wound. इसका इस्तेमाल जो होता है लेप्रोस्कोपिक वुंड में आप करते हो, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं एक चीज और बताना चाहता हूं, दो आप एक मिनट के लिए समझ लो। अगर इस तरह से आपको मेडिसिन की बुक चाहिए या Medical knowledge की चाहिए तो हम पीडीएफ प्रोवाइड करते हैं, हमारे नोट्स की पूरी बुक फॉर्म बनाया गया है। ये हमारी एप्लीकेशन है, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक मिलेगी, वहां से आप डायरेक्ट ये कोर्स परचेस कर सकते हो मेडिकल बुक किताब का। इसमें होगा क्या, नौ सौ पचास रुपये प्राइस है, पर आपको इसमें फ्री में कंप्लीटली ऑनलाइन कोर्स मिलेगा। साथ में जब आप ये नौ सौ पचास का खरीदोगे तो वीडियोस और नोट्स आपको उसमें फ्री मिलते हैं। ये परचेस करने के बाद बुक घर पे डिलीवर नहीं करवाते हैं। हमारे एप्लीकेशन के ऊपर वीडियोस पीडीएफ मिलती है, डाउनलोड करके आप फोटोकॉपी करवा सकते हो। तीन सौ से ज्यादा Disease है, Medicine knowledge, Medical knowledge जिस तरह से आपने पढ़ा ये पूरा Medical knowledge इस तरह से और भी मिलेगा। एक साल की वैलिडिटी, एक एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी आपको मिलेगा, ड्यूरेशन वन ईयर, एक साल तक है, बट आपका जितना भी कंटेंट मिलेगा लाइफ टाइम, पूरे जीवन भर आप आपके फोन में सेव कर सकते हो। Thank you for watching guys, आपका अपना Indian Medical Lecture.